ओम। प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। नैतिक शिक्षा की इस कक्षा में आप सबका स्वागत है। बच्चों, आप लोग जानते हैं कि हम पाठ नंबर पाँच पढ़ रहे हैं, जिसका शीर्षक है, ईश्वर कहाँ है? तो बच्चों, ये पाठ लगभग आधे से अधिक हमने पढ़ लिया है, जिसमें एक पिता जो अपने पुत्र को ईश्वर के प्रमाण, ईश्वर के होने का प्रमाण बता रहे हैं, नमक का, नमक की मुट्ठी को जो जल में डाल करके इस प्रकार के उदाहरण दे करके अपने बेटे को समझा रहे हैं। तो हमें भी यह जानना है कि ईश्वर की सत्ता कण कण में विद्यमान है। तो आइए हम इस पाठ के शेष भाग को प्रारंभ करते हैं। पिता ने कहा, बेटा, इस नमक को आँखों से नहीं देखा जा सकता, पर इस पानी की हर बूंद में नमक है। अब पिताजी ने कहा, अरे बेटा, नमक जो हमने बाल्टी में अर्थात जग में जो नमक डाल दिया, वो तो पानी में घुल गया, उसे अब हम आँखों से नहीं देख सकते हैं, परंतु ऐसा प्रतीत है कि इस जल की एक एक बूंद में नमक है। नमक के होने को पानी का स्वाद बताएगा। अब जब हमें नमक का यदि अनुमान लगाना है तो हम पानी का स्वाद टेस्ट करके बता सकते हैं कि इसमें नमक है या नहीं, हमारी आँखें नहीं। अब स्वाद के द्वारा इसे बताया जा सकता है, आँखों के द्वारा नहीं। परमात्मा भी इसी प्रकार इस सारे संसार में है, सभी वस्तुओं के कण कण में है, पर उसे हमारी जीभ भी नहीं बता सकती। तो बोलते इसी प्रकार परमात्मा जो है वो भी संपूर्ण संसार में है, इस संसार की जितनी भी वस्तुओं वस्तुओं के कण कण में है, पर उसे हमारी जीभ नहीं बता सकती। हमने मुँह से नहीं बोल सकते कि परमात्मा कहाँ है कहाँ नहीं है। नमक पहले दिख रहा था, अब नहीं दिख रहा, किंतु परमात्मा को कभी आँखों से या दूसरी बाह्य इंद्रिय से नहीं जाना जा सकता है। नमक को तो हमने पहले देख लिया, जब वो घुलने से पहले हमारे हाथ में था तब तो वो दिख रहा था, परंतु अब नहीं दिख रहा है। परंतु ऐसी स्थिति ईश्वर अर्थात परमात्मा के साथ नहीं होती है, ना तो उसे कभी देखा गया है और ना ही देखा जा सकता है, ना ही किसी बाह्य इंद्रिय से उन्हें जाना जा सकता है, अर्थात हमारे शरीर के किसी भी पार्ट से उनको नहीं जाना जा सकता है। उसे अंदर की आँख से अपने ही अंदर देखा जाता है और जब उसके दर्शन हो जाते तो फिर सब जगह वो ही दिखाई देता है। <clears throat> परमात्मा को यदि देखना है तो उसे अंदर की आँखों से अर्थात अपने मन की आँखों से अपने ही अंदर देखा जा सकता है। और जब एक बार उस परमात्मा के दर्शन हमें हो जाते हैं तो फिर क्या होता है, फिर सब जगह परमात्मा ही दिखाई देता है। दही में घी है पर दिखाई नहीं देता, उसे निकालने के लिए दही को मथना पड़ता है। बच्चों, आप लोग जानते हैं कि जो हम लोग घी खाते हैं वो किससे निकलता है, दही से निकलता है, लेकिन उसके लिए दही को मथना पड़ता है, तभी हम घी प्राप्त कर सकते हैं। तिलों में तेल है पर दिखता नहीं, तेल पाने के लिए तिलों को पीलना पड़ता है। तो जो तिल होते हैं उनमें भी तेल होता है, परंतु वो तेल प्राप्ति के लिए हमें उसको पीलना पड़ता है। ये प्रश्न आएँगे आप लोगों को।
कि दही से घी निकालने के लिए दही को क्या करना पड़ता है? तिलों से तेल निकालने के लिए तिलों को क्या करना पड़ता है? ये इन प्रश्नों को ढंग से पढ़ लेना बच्चों। लकड़ी और पत्थर में छिपी आग को देखने के लिए उन्हें रगड़ना पड़ता है और पत्थर में भी आग है और लकड़ी में भी आग है, परंतु वह दिखाई नहीं देती है। उसे प्राप्त करने के लिए, उसे देखने के लिए उसको क्या करना पड़ता है? आपस में उनको रगड़ना पड़ता है, पत्थर से पत्थर के टुकड़े को। इसी प्रकार इसी प्रकार हमारे अंदर तथा बाहर के सारे संसार में उस परमात्मा का अंदर की आँखों से देखने के लिए योग की आवश्यकता है। इसी प्रकार हमारे अंदर तथा बाहर के सारे संसार में उस परमात्मा को, इसी प्रकार परमात्मा जो हमारे अंदर भी और इस बाहर कण कण में विद्यमान है और उनको देखने के लिए क्या करना पड़ता है? योग की आवश्यकता है। ध्यान, योग और परमात्मा के बारे में चिंतन और मनन। उसे ध्यान के द्वारा अनुभव करने के लिए आत्मा और परमात्मा के मेल की साधना आवश्यक है। अब परमात्मा को यदि हमने अनुभव करना है कि वो सच में है तो हमें क्या करना होगा? ऐसा ध्यान लगाना होगा, इतने प्रभु के ध्यान में, चिंतन में, मगन में ऐसे लीन होना पड़ेगा कि हमारी आत्मा का डायरेक्ट मेल जो होगा परमात्मा के साथ हो जाए। और ये तब हो सकता है जब हम साधना करते हैं। साधना मतलब ध्यान लगाते हैं। पिता के इस प्रकार समझाने पर पुत्र समझ गया कि सब जगह रहते हुए भी परमात्मा क्यों दिखाई नहीं देता और उसे कैसे देखा जा सकता है। अब पिताजी के इस प्रकार के दृष्टांतों को समझ करके, इस प्रकार के उदाहरणों को, अनेक प्रकार के उदाहरणों को समझ, समझाने से पुत्र वो समझ गया कि परमात्मा हमें क्यों दिखाई नहीं देता है और उसको यदि देखना तो कैसे देखा जा सकता है। बच्चों, इस पाठ से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हमारा अच्छा या बुरा कोई भी काम परमात्मा की नज़र से छिपा नहीं है। अच्छे काम का फल अच्छा होता है, बुरे काम का बुरा फल होता है। अतः हमें सदा ही अच्छा काम करना चाहिए, क्योंकि ईश्वर सब कुछ देख रहा है। तो हमें इस पाठ से यह शिक्षा मिलती कि हमारा कोई भी अच्छा या बुरा काम हो, कभी भी हम परमात्मा की नज़र से हम छिपा नहीं सकते हैं। वो सब प्रभु देख ही रहे हैं। <clears throat> और अच्छे काम का अच्छा फल मिलता है और बुरे काम का बुरा फल मिलता है। अतः हमें हमेशा और हमेशा अच्छा ही काम करना चाहिए, किसी का कभी बुरा नहीं करना चाहिए और ना ही किसी के प्रति ऐसे बुरे भाव भी नहीं रखने चाहिए, क्योंकि ईश्वर सब कुछ देख रहा है, क्योंकि परमात्मा हर जगह विद्यमान और वह सब कुछ हमारे अच्छे बुरे कर्म देख रहा है। तो बच्चों, आज ये पाठ संपूर्ण हो गया। कल हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। आप इस पाठ को पुनः पुनः पढ़ेंगे और समझेंगे। और इतना कह करके मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। इति ओम शम।